नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GkQuizY Ronak में। दोस्तों इस वीडियो में अपन राजस्थान के लोक देवताओं को बिल्कुल शानदार Trick के माध्यम से याद करेंगे तथा साथ में उनकी संपूर्ण जानकारी भी अपन इस वीडियो के अंदर देखेंगे। ये इस टॉपिक का पार्ट थर्ड है, तो आइए दोस्तों बिना देरी करे वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में अपन राजस्थान के अन्य महत्वपूर्ण लोक देवता याद करेंगे, क्योंकि इससे पहले वाली वीडियो के अंदर अपन राजस्थान के पंच पीरों को बिल्कुल शानदार Trick के माध्यम से उनकी संपूर्ण जानकारी याद कर चुके हैं। तो आइए दोस्तों मैं आपको सबसे पहले तेजाजी के बारे में बताता हूँ। तेजाजी को याद करने के लिए कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको ऐसी Trick बताऊंगा, आपको तेजाजी से रिलेटेड जो भी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है वो उस Trick के अंदर से आ जाएगा। तेजाजी की Trick अपन ने बनाई है कि मानो एक लड़की है जिसका नाम है रिया। अब रिया का एक ससुर है, उस ससुर को वो बोलती है भाई मेरे को क्या करनी है, लच्छे की काली और ना लाल कृषि करनी है। तो उसने बोला ठीक है भाई कर ले, लेकिन एक शर्त है, तेरे को तेजी से खड़े होकर प्रेम करना पड़ेगा, बहुत तेज तेज। तो उसने बोला ठीक है शर्त मंजूर है। तो उसने कहा क्या ऐसा कर, तूने ये मेरी शर्त मान ली तो मैं करूँगा, तेरे को नहीं करने दूंगा, मैं खुद करूंगा लच्छे की कृषि तेरे लिए। तो यही अपनी Trick है, तेजी से खड़े होकर प्रेम करने पर, तेजी से खड़े होकर प्रेम करने पर रिया के ससुर ने तलवार से पर्वत पर लच्छे की लाल काली कृषि शुरू की। बिल्कुल ईजी, इसके अंदर ए टू जेड पॉइंट डाल दिए मैंने। तो तेजी से खड़े होकर प्रेम करने पर रिया के ससुर ने तलवार से पर्वत पर लच्छे की लाल काली कृषि शुरू की। आपको एक बार क्या करना है, कॉपी में पेंसिल से इसको लिखना है, फिर इसमें जब भी मैं जैसे मैं आपको सारे के सारे पॉइंट बता दूंगा, जैसे मैं निकालूंगा ना इन नामों से कि अपन इन नामों से कौन कौन सी चीजें याद करिए, ऐसा आपको निकालना है, जैसे आप पहले वाली वीडियोस के अंदर से समझ गए होंगे। तो तेजी से खड़े होकर प्रेम करने पर रिया के ससुर ने तलवार से पर्वत पर लच्छे की लाल काली कृषि शुरू की। सबसे पहले इनके पहले अपन इनकी पॉइंट जान लेते हैं, इनसे क्या क्या निकलेगा। तो तेजाजी का जन्म हुआ था खडनाल नागौर के अंदर। कब हुआ था तेजाजी का जन्म हुआ था? खडनाल नागौर के अंदर इनका जन्म हुआ था। ये राजस्थान के एकमात्र ऐसे लोक देवता है जिनके जन्म स्थान पर डाक टिकट जारी है। मैं फड़ नहीं बोल रहा हूँ, तो फड़ के अंदर तो देवनारायण जी आएंगे, जो अभी अपन आगे पढ़ेंगे कि ऐसे कौन से लोक देवता जिनकी फड़ पर डाक टिकट जारी है, तो वो देवनारायण जी। लेकिन ऐसे कौन से लोक देवता जिनके जन्म स्थान पर डाक टिकट जारी है, तो वो तेजाजी है। तो तेजाजी के जन्म स्थान पर पांच रुपए का डाक टिकट जारी किया गया है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, ये आप याद रखना, ठीक है। तेजाजी के पिता का नाम था ताहरजी जाट, इनकी माता का नाम था राजकुंवरी। तेजाजी किसके थे? जाट वंश से संबंधित थे, ठीक है। तेजाजी की पत्नी का नाम था पेमल दे। को क्या नाम था? पेमल दे था। वैसे तो आपको सारे लोक देवताओं की पत्नियों का नाम पांच सेकंड के अंदर याद करा दूं, आप एक एक उंगलियों पे बता दोगे, उनकी एक अलग से वीडियो बनाएंगे अपन दो चार मिनट की, वो आप याद कर लेना। अभी तो Trick के अंदर भी आपको सब एक पत्नियों का नाम मिल जाएंगे। तो तेजाजी की पत्नियों का नाम है पेमल दे। ये अजमेर के रामचंद्र की पुत्री थी। तेजाजी की बहनों का नाम था राजत व भंवरी।
तेजाजी का प्रतीक मोस्ट इंपोर्टेंट है, तेजाजी का प्रतीक चिन्ह। जैसे कि मैंने आपको पाबूजी का बताया था, पाबूजी का है भाला लिए हुए अश्वारोही, लेकिन तेजाजी का बिल्कुल जस्ट उल्टा है, तलवार लिए हुए अश्वारोही। तो कौन से तलवार लिए हुए अश्वारोही किसका प्रतीक चिन्ह है? तो वो है तेजाजी का। और भाला लिए हुए अश्वारोही किसका है? पाबूजी का। ये आपको मैं सब कुछ याद करवा दूंगा Trick से, पाबूजी के अंदर मैंने आपको Trick से याद करवा दिया था, ठीक है। तेजाजी ने लाछा गुजरी की गायों को मेर की मीणाओं से बचाया था। मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन है, पिछले एग्जाम में आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठा के देख लेना, ऐसे कौन से लोक देवता जिन्होंने लाछा गुजरी की गायों को मेर के मीणाओं से बचाया था? तेजाजी ने। तो तेजाजी ने लाछा गुजरी की गायों को मेर के मीणाओं से बचाया था। लाछा गुजरी की छतरी का बनी हुई है? लाछा गुजरी की छतरी कहाँ पर है? नागौर के अंदर है, ठीक है। सेंदरिया अजमेर में तेजाजी को किसने डसा था? सांप ने डसा था। तथा सुरसुरा अजमेर में तेजाजी की मृत्यु हो गई थी। तो सेंदरिया अजमेर में इनको सांप ने डसा और सुरसुरा अजमेर में इनकी मृत्यु हो गई, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तेजाजी की मृत्यु का समाचार मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया कि तेजाजी की मृत्यु का समाचार किसने दिया, तो तेजाजी की मृत्यु का समाचार इनकी घोड़ी लीलन, जिसको श्रृंगारी के नाम से भी जाना जाता है, ने दिया था, ठीक है। तेजाजी की समाधि का है? तेजाजी की समाधि वहीं बनी हुई है जहां पर इनको सांप ने डसा था, अर्थात सेंदरिया अजमेर के अंदर है। तेजाजी की घोड़ी का नाम क्या है? तेजाजी की घोड़ी का नाम है लीलन सिंगारी, जिन्होंने जिसने ही तेजाजी की मृत्यु का समाचार लोगों को दिया था। अब आता है एक पॉइंट आता है घोडला। अब ये घोडला क्या है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। घोडला मैं आपको बता रहा हूँ, एग्जाम के अंदर पूछा गया है कि तेजाजी के जो मंदिर का पुजारी होता है उसको क्या कहते हैं? तो तेजाजी के मंदिर का पुजारी क्या कहलाता है? घोडला कहलाता है। तो तेजाजी के मंदिर का पुजारी क्या कहलाता है? घोडला कहलाता है। जो सांप काटने पर व्यक्ति का जहर मुंह से चूस कर निकालता है, ये घोडला ये काम करता है। तेजाजी के मंदिर, मंदिर का पुजारी घोडला कहलाता है, लेकिन मंदिरों को क्या कहते हैं? तो थान व चबूतरा किस, किसके मंदिर को कहा जाता है? तो तेजाजी के मंदिरों को थान व चबूतरा कहा जाता है। अब एक वर्ड आता है तेजा टेर। तेजा टेर क्या है? तो तेजा टेर वो चीज होती है जब हल जोतते समय किसान तेजाजी के गीत गाता है ना, उसे तेजा टेर कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको ना सामने नाम लिखकर मिलान करने के लिए दे सकता है। निम्न में से किसी भी लोक देवता दे देंगे, उनसे संबंधित जो शब्दावली होती है उनको मिलान करो, ये चीज होती क्या है। तो तेजा, तेजा टेर आपको ध्यान रखना है, किसान हल जोतते समय तेजाजी के गीत गाता है जिसको तेजा टेर कहा जाता है। तेजाजी की कार्यस्थली, ये आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रखनी है। तेजाजी की कार्यस्थली का है बांसा, बांसी डूंगारी बूंदी के अंदर तेजाजी की कार्यस्थली। ये आपको ऑप्शन दिखेगा लेकिन आपको याद नहीं आएगा कि क्योंकि ये तेजाजी वो तो अजमेर और नागौर से संबंधित वाले लोक देवता, लेकिन इनकी जो कार्यस्थली है वो बांसी डूंगारी बूंदी के अंदर भी है। ये आपको मोस्ट इंपोर्टेंट याद रखना है। तेजाजी का जो मेला बढ़ता है वो पर्वतसर नागौर में बढ़ता है, भाद्रपद शुक्ल दशमी, तेजा दशमी कहते हैं ना अपन, तो दशमी के दिन बढ़ता है, भाद्रपद शुक्ल दशमी को तेजाजी का मेला बढ़ता है, जो आय की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा पशु मेला है। आय की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा पशु मेला है। लेकिन मैंने आपको इससे पहले वाले वीडियो के अंदर बताया था ऐसे कौन से लोक देवता है जिनका जो मेला है ना वो सबसे ज्यादा समय अवधि तक चला, मतलब सबसे लंबी समय अवधि तक चलने वाला मेला कौन सा है, वो गोगा जी का है, जो कि गोगा मेडी नोहर हनुमानगढ़ के अंदर बढ़ता है। ये सब आपको याद रखना है।
तेजाजी ने जड़ी बूटियों, गौमूत्र व गोबर की राख से लोगों का इलाज किया था। तेजाजी के उपनाम कालावाला के देवता, कृषि उपकारक देवता, गायों के मुक्तिदाता और धोलिया वीराबिन को कहा जाता है, जिसके अंदर मोस्ट इंपोर्टेंट है कालाबाला के देवता और कृषि उपकारक देवता किसको कहा जाता है, तेजाजी को कहते हैं। अब देखते हैं अपन अपनी Trick से अंदर की ये सारी की सारी चीजें आई या नहीं आई। तो सबसे पहले आपको Trick याद होनी चाहिए। Trick क्या थी, तेजी से खड़े होकर प्रेम करने पर रिया के ससुर ने तलवार से पर्वत पर लच्छे की लाल काली कृषि शुरू की। ठीक है, अपन निकालते हैं इनमें से नाम। तेजी से आपको ध्यान रखना, तेजाजी की बात हो रही है, तेजाजी लोक देवता की ये Trick है, आपको हर एक Trick के अंदर ऐसा शब्द मिल जाएगा, आपको कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं। खड़े से खडना नागौर के अंदर इनका जन्म हुआ था। पेमल then की पत्नी थी। रिया से हो जाएगा सेंदरिया, अजमेर के अंदर इनको सांप ने डसा था और ससुर से हो जाएगा सुरसुरा, अजमेर के अंदर इनकी मृत्यु हो गई थी। तलवार से हो जाएगा ये तलवार लिए हुए अश्वारोही इनका प्रतीक चिन्ह। पर्वतसर नागौर में इनका क्या बढ़ता, मेला बढ़ता भाद्रपद शुक्ल दशमी को। ठीक है, लच्छे से हो जाएगा लाछा गुजरी की गायों को उन्होंने मेर की मीणाओं से बचाया था। लाल से हो जाएगा किसको, लीलन इनकी क्या थी, घोड़ी थी। काली से हो जाएगा काला बाला के देवता कहते हैं। कृषि हो जाएगा कृषि के उपकारक इनको देवता कहा जाता। तो सारी की सारी बातें इसके अंदर आ गई है। अपन नेक्स्ट लोक देवता के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट लोक देवता अपने देवनारायण जी। देवनारायण की जी की Trick जो मोस्ट इंपॉर्टेंट और यहाँ से एग्जाम के अंदर 100% क्वेश्चन आता है, देवनारायण जी के ऊपर से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। तो देवनारायण जी की Trick अपन ने बनाई है कि देव और लीला, मतलब कि दो दोस्त देव है और एक उसके दोस्त है जिसका नाम है लीला। अब वो दोनों क्या घर पे नहीं थे, तो उन, उनसे मिलने के लिए गुर्जर जाति को कुछ लोग आए थे, तो वो घर पे नहीं थे, तो उनके घर वालों ने उनको फोन करा कि भाई देव और लीला घर आ भी जाओ। तो बस यही अपनी Trick है, देव और लीला घर में आ भी जाओ, देव और लीला घर में आ भी जाओ, गुर्जर जाति के पीपुल, पीपुल क्या होता है, लोग होते हैं। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना, इंग्लिश के अंदर पीपुल आता है ना, लोगों को कहा जाता है। तो देव और लीला घर में आ भी जाओ, गुर्जर जाति के पीपुल सबसे लंबी छोटी और प्राचीन ईंट लेकर दया के लिए भूखे हैं। तो मतलब कि उनसे दया की भीख मांगने आए थे, तो दया के लिए भूखे थे गुर्जर जाति के लोग जो देव जी के यहाँ पर आए थे। तो देव और लीला घर आ भी जाओ, गुर्जर जाति के पीपुल सबसे लंबी छोटी और प्राचीन ईंट लेकर दया के लिए भूखे हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको सारी की सारी बातें याद रखनी है, कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल ईजी Trick है। एक बार कॉपी में पेंसिल से लिख लो, हमेशा की गई। तो देव और लीला घर आ भी जाओ, गुर्जर जाति के पीपुल सबसे लंबी सबसे छोटी और प्राचीन ईंट लेकर दया के लिए भूखे। तो सबसे पहले अपन इनके पॉइंट देख लेते हैं, फिर अपन Trick के अंदर से इनके नाम निकालेंगे। इनका जन्म कहाँ हुआ था? देवनारायण जी का गोठा दड़ावता मालासेरी डोंगरी आसीन भीलवाड़ा में हुआ था। आप आसीन भीलवाड़ा भी ध्यान रखोगे तब भी आपका एग्जाम में आंसर आ जाएगा। तो आसीन भीलवाड़ा के अंदर इनका जन्म हुआ था। इनका पालन पोषण मोस्ट इंपोर्टेंट, ऐसे कौन से लोक देवता जिनका पालन पोषण देवास मध्य प्रदेश के अंदर हुआ था? तो देवास मध्य प्रदेश के अंदर इनका पालन पोषण किसका हुआ था? देवनारायण जी का हुआ था। अब इनका संबंध आपको मैंने बता दिया मध्य प्रदेश से। अब मध्य प्रदेश से इनकी एक और पॉइंट आएगा जो मैं आपको बाद में बताऊंगा, जिससे आपको ये रिलेट रहेगा कि यहाँ पे ये देवनारायण जी के अंदर अपन ने पढ़ा था। अगर आप भूल भी जाओ तो आप आंसर टिक कर दोगे। पालन पोषण का हुआ था इनका देवास एमपी के अंदर हुआ था। इनके पिता का नाम था सवाई भोज और इनकी माता का नाम था सेडू खटानी। ठीक है, इनकी जो पत्नी थी उनका नाम था पीपल दे। ये धार मध्य प्रदेश के शासक जयसिंह की पुत्री थी। पीपल दे इनकी पत्नी का नाम था। इनकी समाधि का, इनकी समाधि है देवमाली ब्यावर अजमेर के अंदर। ये जो देवमाली गांव है ना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको बगड़ावतों का गांव कहा जाता है। ये एग्जाम के अंदर पूछा गया है कि ऐसे कौन सा गांव है जिसको बगड़ावतों का गांव कहा जाता है, तो देवमाली अजमेर को बगड़ावतों का गांव कहा जाता है। इनके घोड़े का क्या नाम था? इनके घोड़े का नाम था लीला घर। ठीक है, देवनारायण जी के चार धाम मोस्ट इंपोर्टेंट है। चार धाम, आपको चार धाम की चारों पॉइंट याद रखने और चार धाम कहाँ कहाँ पर है ये आपको ध्यान रखना है। पहला तो वहीं पर ये जहाँ पर इनका जन्म हुआ, कहाँ पर? गोठा दड़ावता आसीन भीलवाड़ा के अंदर। इस मंदिर के बारे में कहा जाता है इस मंदिर से कोई भी भूखा नहीं जाता है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऐसे कौन से लोक देवता है जिनके मंदिर से कोई भी भूखा नहीं जाता है? तो देवनारायण जी के मंदिर से कोई भी भूखा नहीं जाता। इस मंदिर का नाम क्या है? आसीन भीलवाड़ा के अंदर है, जो कि गोठा दड़ावता के अंदर है। देवनारायण जी का दूसरा धाम, धाम है देवधाम जोधपुरिया टोंक के अंदर, देवधाम जोधपुरिया टोंक के अंदर। ठीक है, सर्वप्रथम यही देवनारायण जी ने क्या दिया था? शिष्यों को उपदेश दिया था। ये भी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है, तो यह आपको ध्यान रखना है। देवमाली देवमाली ब्यावर अजमेर, जहाँ पर देवनारायण जी की समाधि है, जहाँ पर इनकी मृत्यु हुई थी, तो यहाँ पर क्या हुआ था? देवनारायण जी की मृत्यु हुई थी और यहीं पर इनकी समाधि है। और देव डूंगरी चित्तौड़ के अंदर भी इनका एक मंदिर है, जिस जिसका निर्माण किसने कराया था? राव सांग, राणा सांगा के अंदर, सांगा द्वारा करवाया गया। तो ये आपको चार धाम ध्यान रखने, कोई भी कोई भी ज्यादा दिक्कत नहीं। आसीन भीलवाड़ा याद रखो, जहाँ से कोई भी भूखा नहीं जाता है। देवधाम जोधपुर या टोंक याद रखो, यहाँ पे सबसे पहले उपदेश दिया था। देवमाली ब्यावर अजमेर में इनकी मृत्यु और समाधि भी यहीं पे। देव डूंगरी चित्तौड़ के अंदर, चित्तौड़ का शासक कौन थे? राणा थे, और राणा सांगा ने इनका मंदिर का निर्माण करवाया था। देवनारायण जी का जो वास्तविक नाम है ना, वो उनका वास्तविक नाम है उदय सिंह है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ऐसे कौन से लोक देवता जिनका वास्तविक नाम उदय सिंह है, तो देवनारायण जी का वास्तविक नाम उदय सिंह है। देवनारायण जी के मंदिरों में ईंटों की पूजा होती है, मोस्ट इंपोर्टेंट लगा लो उसको और यहीं से याद करना शुरू कर दो। देवनारायण जी के मंदिरों में ईंटों की पूजा होती है और इन ईंटों की नीम की पत्तियों से पूजा की जाती है। तो ऐसे कौन से लोक देवता जिनके मंदिरों में ईंटों की पूजा होती है, तो वो देवनारायण जी है। ठीक है, देवनारायण जी की जो फड़ है ना, वो राजस्थान की सबसे लंबी फड़ है, मतलब कि सबसे लंबी कितनी, 25 हाथ मान लो आप, 25 हाथ जितनी लंबी है। और सबसे छोटी फड़ भी है, मतलब कि वो दो बाई दो की, मतलब कि दो बाई दो की इनकी फड़ है। ठीक है, वो प्राचीन फड़ भी किसकी है, देवनारायण जी की फड़ है। तो ये आपको मोस्ट इंपोर्टेंट है, सबसे लंबी, सबसे छोटी और सबसे प्राचीन फड़ किसकी है, देवनारायण जी की है। लेकिन सबसे लोकप्रिय फड़ किसकी, सबसे लोकप्रिय फड़ है पाबू जी की, आपको ध्यान रखना है। और सबसे लंबा लोकगीत किसका है, रामदेव जी का सबसे लंबा लोकगीत है। और ऐसी कौन सी लोकदेवी है जिनका सबसे लंबा लोकगीत हो, तो जीण माता का सबसे लंबा लोकगीत है। ठीक है, देवनारायण जी के राजस्थान के देवनारायण जी है ना, जो राजस्थान के एकमात्र लोक देवता है, जैसे कि मैंने आपको बताया ऐसे कौन से लोक देवता है जिनके जन्म स्थान पर डाक टिकट जारी है, तो वो एकमात्र कौन से, तेजाजी है, खटना नागौर में। और ऐसे कौन से लोक देवता है जिनकी फड़ पर डाक टिकट जारी है, तो देवनारायण जी की। अब एग्जाम में क्या हो रहा है, आजकल डेट भी बहुत ज़्यादा पूछ रहे हो, तो आपको ये डेट ध्यान रखनी है। राजस्थान के एकमात्र लोक देवता अर्थात देवनारायण जी की, इनकी फड़ पर दो सितंबर दो उन्नीस सौ को पाँच रुपए का डाक टिकट जारी किया था। तो उन्नीस सौ बानवे भी आप ध्यान रखोगे तब भी एग्जाम के अंदर आपका क्वेश्चन लग जाएगा दो सितंबर उन्नीस सौ बानवे को। इनकी जो फड़ का वाचन होता है ना वो गुर्जर जाति का भोपा जंतर वाद्य यंत्र से करता है। ये आपको कोई दिक्कत नहीं, आपको नहीं याद होता आप ट्रिक से आपको मैं सब याद करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक है बगड़ावत गाथा। बगड़ावतों को गाँव किसको कहते हैं? देवमाली अजमेर ब्यावर को कहा जाता है, जो देवनारायण जी से संबंधित है। अब बगड़ावत गाथा क्या होती है, मतलब कि जो देवनारायण जी के जो अनुयायी होते हैं ना उनके द्वारा गाई जाती है, देवनारायण जी के अनुयायियों द्वारा गाई जाने वाली गाथा बगड़ावत गाथा कहलाती है। इस गाथा को क्या कहते हैं? इस लोक गाथा को गोंडा कहा जाता है। क्या कहते हैं? गोंडा कहा जाता है। और ये जो बगड़ावत गाथा होती है ना गोंडा, इसको ढाक वाद्य यंत्र से बजाया जाता है। ये आपको मैंने वाद्य यंत्र के अंदर बता दिया था। आपको राजस्थान के वाद्य यंत्र के चार और ये पांच पार्ट बताया, जिसके अंदर एक के अंदर जादूगर और चार पार्टों के अंदर तत्वाद्य यंत्र, अवनत वाद्य यंत्र, सुशील वाद्य यंत्र और घन वाद्य यंत्र के बारे में मैं आपको सारी की सारी इंपॉर्टेंट बात और ट्रिक्स से सब कुछ याद करवा चुका हूँ। तो ये आपको वैसे भी याद हो जाएगा, अगर आपने वीडियो देखी होगी तो आपको वैसे ध्यान हो गया होगा, ठीक है। अब एक एक सिद्धवर, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि देवनारायण जी का क्या हुआ था, पालन पोषण कहाँ हुआ था, देवास मध्य प्रदेश के अंदर हुआ था। अब इनका संबंध मध्य प्रदेश से भी आ रहा है। तो एक सिद्धवर एक जगह जो कि उज्जैन में शिप्रा नदी के तट पर है, जहां पर देवनारायण जी क्या करते थे, तपस्या करते थे, इसलिए इस स्थान को सिद्धवर कहा जाता है। तो ये आपसे सीधा पूछा जा सकता है ऐसा कौन से लोक देवता जो उज्जैन में शिप्रा नदी के किनारे तपस्या करते थे, तो देवनारायण जी करते थे। देवनारायण जी को राजस्थान में आयुर्वेद का जन्मदाता भी कहा जाता है। देवनारायण जी के उपनाम गुर्जर जाति के राधे देव, ये आपको ट्रिक से याद करा दूंगा। उदय सिंह मैंने आपको बता दिया। चमत्कारी लोक पुरुष, विष्णु का अवतार, देव जी और पुगल जी भी इनको कहा जाता है। अब अपन देखते हैं अपनी ट्रिक से ये सब सारी की सारी बातें आई या नहीं आई, ठीक है। अब देवनारायण जी की ट्रिक सबसे पहले आपको याद होनी चाहिए, मतलब कि अपन देव और लीला को घर बुला रहे हैं, तो देव और लीला घर आ भी जा, गुर्जर जाति के पुपुल सबसे लंबी, सबसे छोटी और प्राचीन ईंट लेकर दया के लिए भूखे हैं, ये आपकी ट्रिक है। अब आपको दिखाते हैं देव से आपको ध्यान रखना देवनारायण जी की बात हो रही है। लीला घर क्या रहा है, लीला घर, ये इनकी क्या था, घोड़े का नाम था, ठीक है। आ भी जा, आ से हो जाएगा आसिंद, बी से भीलवाड़ा, आसिंद भीलवाड़ा में इनका जन्म हुआ था, जहाँ पर इनका मंदिर है, जहाँ से कोई भी भूखा नहीं जाता। जाओ से आपको ध्यान रखना जंतर वाद्ययंत्र, इनकी इनकी फड़का वाचन किया जाता है जंतर वाद्ययंत्र से। गुर्जर जाति के ये आराध्य देव है। पीपुल से हो जाएगा पीपल दे, इनकी पत्नी का नाम था। सबसे लंबी, सबसे छोटी और प्राचीन इनकी ही इन्हीं की ही फड़ है, जिसके ऊपर डाक टिकट जारी उन्नीस सौ बानवे के अंदर, ठीक। ईट, ईट से हो जाएगा इनके मंदिरों में ईंटों की पूजा की जाए। दया से हो जाएगा उदय सिंह, उदय सिंह मारा दया, तो उदय सिंह हमें आ रहा ना दया, तो इनके वास्तविक नाम क्या था, उदय सिंह से इनका वास्तविक नाम था उदय सिंह, ठीक है। भूखे से हो जाएगा इनके मंदिर से कोई भी भूखा नहीं जाता है। तो ये आपके देवनारायण जी याद हो गए, एक बार वीडियो देख लो, कोई दिक्कत नहीं आएगी कभी भी। नेक्स्ट लोक देवता है अपने मामा देव जी। कौन है? मामा देव जी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है मामा देव जी, ठीक है। अब मानो आप गर्मियों की छुट्टियों में आपके नानी के घर है, नानी के घर में कौन मिलते हैं? मामा मिलते हैं। अब मामा के क्या घर में क्या हुआ, तो वहाँ पे बरसात हो रही थी, तो बरसात हो रही थी तो ये आपने बरसात में आपने एक अजीब सी चीज़ देखी, तो वह बात आप मामा को बता रहे हो, यही अपनी ट्रिक है। मामा बरसात में भैंस तैरना सीख रही थी, मतलब कि क्या कर रही थी मामा, आप, आप, आप अपने मामा को बता रहे हो मामा जी बरसात में भैंस तैरना सीख रही थी। बिल्कुल इसी ट्रिक है, एक लाइन की ट्रिक है, एक या आधी लाइन की ट्रिक है, मामा जी बरसात में भैंस तैरना सीख रही थी। आइए अपन देखते हैं इनसे कौन कौन से रिलेटेड पॉइंट है।
इनका जो मंदिर है मामा देव जी का, ये सियालोदरा सीकर के अंदर इनका मंदिर है, ठीक है। इन्हें प्र-, इन्हें राजस्थान में बरसात का देवता कहा जाता है। बरसात का देवता किसे कहा जाता है? मामा देव जी को कहा जाता है। इन्हें प्रसन्न करने के लिए भैंस की बलि दी जाती है। किसकी बलि दी जाती है? भैंस की बलि। मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऐसे कौन से लोक देवता जिनको प्रसन्न करने के लिए भैंस की बलि दी जाती है? तो मामा देव जी है। इनके मंदिर में मूर्ति के स्थान पर कांच का तोरण होता है, जो कि जिसे गांव के बाहर स्थापित किया जाता है। तो इनके बारे में सब आपको सिर्फ इतनी ही बातें याद रखनी, चार पांच पॉइंट ही याद रखने जो भी आपको Trick के अंदर से मिल जाएंगे। मामा बरसात में भैंस तैरना सीख रही थी। मामा से हो जाएगा मामा देव जी की बात हो रही, बरसात से हो जाएगा राजस्थान में इनको बरसात का देवता कहा जाता है। भैंस से हो जाएगा इनके पसंद करने के लिए भैंस की बलि चलाई जाती है। तैरना से हो जाएगा इनके मंदिरों में मूर्ति के स्थान पर काष्ठ का तोरण द्वार होता है, तो, तो तैरना से हो जाएगा तोरण। सीख से हो जाएगा सीकर में इनका क्या है, मंदिर है, जो कि सियालोदरा सीकर के अंदर है। नेक्स्ट लोक देवता अपने इलोजी। इलोजी की बिल्कुल इजी Trick है। ओजी मतलब कि आपकी किसी लड़की से सगाई हो गई, ठीक है, आप उसके सामने किसी दूसरी लड़की को छेड़ रहे थे, तो उसने बोला अगर तू छेड़ेगा तो जिंदगी भर कुंवारा मरेगा, मैं तेरे से कभी भी शादी नहीं करूंगी। तो उसने क्या बोला, ओजी छेड़ो मत नहीं तो आजीवन कुंवारे रहोगे। ओजी छेड़ो मत नहीं तो आजीवन कुंवारे रहोगे। आइए अपन देखते हैं और इनसे कौन कौन से पॉइंट निकलते हैं। इलोजी को राजस्थान में छेड़छाड़ वाले लोक देवता के नाम से जाना जाता है। ये होलिका के होने वाले पति थे। इलोजी की जब बारात हिरण्यकश्यप के घर पर पहुंची तो उससे पहले ही हिरण्यकश्यप की जो बहन थी होलिका, वो प्रहलाद को मारने के लिए अग्नि में बैठ गई और स्वयं क्या हो गई, जल गई है। आपको कहानी तो आपने वैसे ही पता होगी, बचपन से ही सुनते हुए आते तो ये कहानी तो आपको पता होगी। तो लेकिन होलिका के होने वाले पति कौन थे, इलोजी थे। ये आपको मोस्ट इंपोर्टेंट याद रखना है। अब क्या होता है, होलिका जल गई तो इलोजी ने क्या करा था, होलिका की राख को अपने शरीर पर लगाया और आजीवन कुंवारे रहने की शपथ ली। तो ऐसे कौन से लोक देवता जिन्होंने आजीवन कुंवारे रहने की शपथ ली, तो इलोजी ने। अच्छे वर वधु के लिए मारवाड़ में इनकी पूजा की जाती है और इनके मंदिर में जो इनकी मूर्ति होती है ना, आदमकृत, आदमकृत का मतलब होता है सिर से लेकर पांव तक की मूर्ति, आदमकृत नग्न मूर्ति होती है, नग्न मूर्ति होती है, आपको ध्यान रखना है। तो अपने Trick के अंदर से अपन देख ले, ओजी छेड़ो मत नहीं तो आजीवन कुंवारे रहोगे। ओजी से हो जाएगा इलोजी, ठीक है, छेड़ो से हो जाएगा छेड़छाड़ वाले लोक देवता कहते हैं, और आजीवन कुंवारे रहने, रहने की इन्होंने शपथ खाई थी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना तथा इसी तरीके की वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।